नमस्कार दोस्तों आज 9 फरवरी है शुक्रुवार का दिन है और आज की दिन चंद्रमा मकर राशी में संचार करेंगे आज का दिन सभी राश्यों के लिए कैसा रहने वाला है आए जानते हैं मेश राशी आज की दिन आपको मनोभावूं को काबवो में रतना हो नहीं तो सामाजी दिस्तर पर आपकी छवी खराब हो सकती है कारिशेत्र में बैंडिंग काम न चोड़े यानि कि हर कार्य को करने पैतर कारूबच से आपको कि लाब मिलने की संभावना है कोट कछरी के किसी मामले को लेकर परेशान है तो उसका समाधान आपको मिल सकता है उच्छी शिक्षा आर्जित कर रहे विद्यार्थियों के लिए दिन काफी अच्छा रहेगा मितुन राशी उदर से संबंदित कोई स्वास्ते समस्य आपको हो सकता है पारिवारिक जीवन में सामान जफल आपको प्राप्ठोंगे साज़दारी में कालोबार करते हैं तो पार्टर के साथ मिलकर कोई रणवी आप बना सकते हैं मल्टिनेशनल कंपनियों में काम करने वाले तिराश के जातकों को आज लाब मिल सकता है सिंग राशी आज आप मानसिक रूप से अस्थर नजर आ सकते हैं मन की चंचलता को कम करने के लिए आपको प्रणायाम करना चाहिए अपने दिल के राज आज खुद तक ही सीमित रखें आपकी मुलाकात आज के दिन किसी ऐसे शक्स से हो सकती है जो आध्यात्म के पत पर अग्रसर है करने रा तुला राशीत माता के साथ अच्छा असमें आप बिता सकते हैं पारिबारिक जीवन सुख में रहेगा प्रॉपर्टी खरीदना या बेचना चाहते थे तो उसके लिए दिन काफी अच्छा रह सकता है हालांकि लेंदेन के मामनों को लेकर आपको थोड़ा साफधान देना होगा और लेंदेन करते समय किसी विश्वास पात्र को अपने आसपास आपको रखना चाहिए रिष्चिक राशीत जिदि सेना पुलीस या किसी भी तरहे का सहासिक कारे करते हैं तो आज का दिन आपके लिए अच्छा रह सकता है आधिकारियों के द्वारा आपको प्रशन चाहिए लोग आज के दिन अपनी अलग पहचान सकते हैं मकर राशी मन की चंचलता कम होगी इसलिए इस राशी के विध्यार्थियों को आज कि दिन शिक्षा के शेत्र में अच्छे परिणम राप्त हो सकते हैं किसी से मुलाकात भी आज के दिन हो सकती है माता के पक्ष के राष्प जाने का प्लान बना रहे हैं तो आपका प्लान आज की दिन सफल हो सकता है रोजगाफ की तलाश कर रहे हैं तो आपको अधिक मैनत करने की आवशकता प्राशित की जो विध्यार्थी विदेशों में शिक्षा आरजित करने के लिए विदेश जाना चाहते हैं उनको आज परिणाम हो सकते हैं अमीन राशित आज आपको कई श्रोतों से ध्रलाब मिल सकता है भाई भेहनों का भी आपको सहयोग मिलेगा शेयर बजार में पैसा ल झाल